ये अभी भी घोड़े पे और ऊंट पे बैठ के समझते हैं जंग होगी।
तालिबान ने कहा कि बहुत हो गया भाई, हमने तुम्हें देख लिया है, तुम लोगों में जैसा दुनिया में मुनाफिक कोई नहीं है। ग़ज़वा हिंद के आसरे दे रहे हो, ग़ज़वा हिंद कहाँ है, कौन सी हदीस है, ऑथेंटिक हदीस?
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज pak media बात करें कैसे pakistani media अफगान तालिबान के सामने बहुत ही रोना धोना कर रहा है और उनसे भीख मांग रहा है TTP पे कार्रवाई करने के लिए, जिस पे अफगान तालिबान ने पूरी तरह से मना कर दिया है। और जब ग़ज़वा e हिंद पे बात आई तो तालिबान ने pakistan को ही उल्टा खरी खोटी सुना दी। उन्होंने कहा कि अगर कहीं भी ghazwa e hind लिखा हुआ है तो दिखाए, वरना अपनी झूठी कहानियाँ वो तालिबान के ऊपर ना थोपे। तो तालिबान ने भी ghazwa e hind पे pakistan का झूठ बेनकाब कर दिया है और तालिबान ने pakistan को आईना दिखा दिया है। तो pak media इस पे रोना धोना कर रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके वीडियो देखते हैं।
हाँ, एक महफिल में वो और माँ बैठ जाएं, वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें, मैं, लेकिन उसको प्राइम मिनिस्टर तो बना दिया है ना एस्टेब्लिशमेंट ने। ये तो एस्टेब्लिशमेंट की अपनी कंफ्यूजन मुझे समझ आती है। They can't even choose intelligent people to present a good case. हम जंग लड़ेंगे, 300 साल तक लड़ेंगे, तीन पता नहीं क्या क्या 30 दफा लड़ेंगे, ये इट मीन्स नथिंग। ये अभी भी घोड़े पे और ऊंट पे बैठ के समझते हैं जंग होगी।
अफगानिस्तान के एक्स वाइस प्रेसिडेंट अमरुल्लाह सालेह ने ट्वीट की है कि 2013 से 2018 तक नवाज शरीफ की सरकार में ख्वाजा आसिफ डिफेंस मिनिस्टर थे। उसको ख्वाजा आसिफ कहते थे कि इनको अल्लाह की मदद हासिल है। तहरीक तालिबान pakistan ये फ्रीडम फाइटर हैं, तुम्हारे मुल्क में जो धमाके कर रहे हैं और तबाही कर रहे हैं तहरीक तालिबान pakistan, तो अब अल्लाह की मर्जी इसमें शामिल है कि नहीं? अब ये फ्रीडम फाइटर नहीं रहे क्या? तुमने तालिबान को बचाया, तुमने तालिबान को अफगान सरकार दी, अब क्यों रो रहे हो? तो pakistan की सरकार ने, इमरान खान और बाजवा की सरकार ने तालिबान की भरपूर मदद करके तालिबान को वापस अफगानिस्तान की सरकार दिलवाई, इस उम्मीद पे कि अब तालिबान जब अफगानिस्तान में सेट हो जाएंगे तो वो लश्कर भर भर के देंगे ताकि हम कश्मीर पे चढ़ाई करें।
तालिबान ने कहा कि बहुत हो गया भाई, हमने तुम्हें देख लिया है, तुम लोगों जैसा दुनिया में मुनाफिक कोई नहीं है, तुम लोग मुनाफिक हो, हम तुम्हारी कोई जंग नहीं लड़ेंगे। ghazwa e hind के आसरे दे रहे हो, ghazwa e hind कहाँ है, कौन सी हदीस है, ऑथेंटिक हदीस ला के दिखा दो। ये तो अंग्रेजों के वायसराय ने बनाई है हदीसें, हमें कोई ghazwa e hind से परवाह नहीं है। अफगानिस्तान से हिंदुस्तान पे हजारों साल में कई हमले हुए, गजनवी, गौरी, अब्दाली, दुर्रानी, मुख्तलिफ हमले होते रहे। किसी भी अफगान बादशाह ने ghazwa e hind का हवाला नहीं दिया। वो सब मुसलमान थे, वो सब शरिया के पाबंद थे। तो वो ghazwa e hind होती तो वो कम अज़ कम महमूद गजनवी कहता कि मैं सोमनाथ इसलिए जा रहा हूँ कि ghazwa e hind की हदीस थी, प्रोफेट मोहम्मद ने ऑर्डर किया था। आज तुम लोग ghazwa e hind का नाम ले रहे हो, हमने बहुत तुम्हें देख लिया, तुम लोग अमेरिका के एजेंट हो और हम तुम्हारी कोई वो नहीं करेंगे। तो आज pakistan रो रहा है तो इसकी वजह यह है कि तालिबान अब इनके कंट्रोल में नहीं है, इनके डिक्टेशन पे नहीं चलते।
इंडियन एक जो पॉलिसी पे चल रहा है ना, ये वो छुप के जो वार कर रहा है ना, ये बड़े अरसे से कर रहा है।
अच्छा, ठीक हो गया।
ठीक है, बलोचिस्तान में मैं क्या किया है इन्होंने, कितने लोग मारे हैं। pakistan सबसे ज़्यादा मुसलमान जो लोग हैं ना, इंडियन ने मारे हैं।
हाँ, अच्छा, pakistan में सबसे ज़्यादा लोग इंडियन ने मारे हैं।
मैं आपको हकीकत
और ये जो बलोचिस्तान में हो- ठीक है,
pakistan की नहीं, मुस्लिम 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 बात कर रहा हूँ। ये ये सही तरह से शो अप नहीं होता।
ठीक है, बलोचिस्तान में जो करा रहा है वो इंडिया करवा रहा है, आपने यही बोला है ना। तो pakistan में बलोचिस्तान की अगर बात करें, यहाँ हमारा मीडिया कहता फिर रहा है कि भाई हमारे जो अदारे हैं वो वहाँ पे उस तरीके से काम कर रहे हैं जैसे नहीं करना चाहिए।
डेफिनेट यार ये कि यार ये जो तालिबान बनाया था, ये टी TTP बना और ये वो सारा, ये सब मिली जुली गेम थी। इधर से ये खुद करवाते थे बलोचिस्तान में, ये सारा एक खाता था।
ठीक है,
ठीक है, उसके बाद है कि जो ज़्यादा से ज़्यादा अप्रोचमेंट कर रहा था वो इंडिया था, क्योंकि इंडिया चाहता है वो उस तरीके से हर चीज़ देखे ना, जिसको जिसमें फ़ायदा नज़र आना उसने अब वही है।
ठीक हो गया, ठीक हो गया,
अब माशी तरीके से मारा जाता है, जंग के ज़रिए नहीं मारा जाता।
ठीक है। तो हमारी इकॉनमी फिर किधर खड़ी है अगर ये बात करें कि इकॉनमी के तौर पे सारी दुनिया चल,
सर देखें, इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा pakistan बड़ा अच्छा मुल्क है और दूसरा गरीब ग्रुप कोई नहीं है, ये बस एक लॉलीपॉप देते हैं हमारे हुक्मरान, मैं इस चीज़ को मानता हूँ।
नो डाउट बहुत अच्छा मुल्क। अच्छा, ठीक है, अभी मैं ए, वैसे एक बात कर रहा हूँ, ठीक है, हर pakistan नो डाउट बड़ी मुझे भी बड़ी मोहब्बत है, इन्हें भी बड़ी मोहब्बत होगी, लेकिन आप कह रहे हैं गरीब वगैरह कंट्री नहीं है। एक तो डिफ़ॉल्ट होने के करीब था, और दूसरे नंबर पे आपका इंटरव्यू मैंने किया हुआ है ऐसे कोई दो तीन माह पहले, और आप मुझे ये कह रहे थे कि भाई हालात ही कोई नहीं है, सोच रहे हैं लोग कि बाहर चले जाएं।
और, और सर
आज आप कह रहे हैं कि क्या सोच बदल गई है या सोच सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया?
देखें देखें मैं मैं सॉफ्टवेयर अपडेट, सॉफ्टवेयर अपडेट ये देखिए, ये तो बात ही गलत है ना, ये सॉफ्टवेयर अपडेट।
हाँ हाँ।
अब देखें ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। हमने अफगानिस्तान ਸਾਡੇ ਮੁਕੱਦਰ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ, ਅਫਗਾਨੀ ਫ੍ਰੀ ਫਿਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੜ ਫੜ ਕੱਢ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਇਲੀਗਲ ਹੋ, ठीक है। वो इधर फ्री घूम रहे हैं, अय्याशियाँ मौजें चल रही हैं उनकी, ठीक है। वो pakistan के कुछ समझते नहीं है बॉर्डर को, वो बॉर्डर को कुछ समझते ही नहीं होगा तो ये कि फजूल बॉर्डर है, जब मर्जी चले जाओ, जाओ जाके सिक्योरिटी लॉ एनफोर्समेंट को पैसे दो होते पुलिस वाले को, लेवीज शेवीज को, और pakistan में घुस जाओ। अभी क्रैकडाउन हुआ ना कि पुलिस वालों को पैसे दो, छुट जाओ, ठीक है।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो तालिबान बहुत ही अच्छी हरकतें कर रहा है और तालिबान pakistan की जैसी धुलाई कर रहा है और pakistan को जैसे जवाब दे रहा है वो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। तो अगर तालिबान ने सिर्फ अपनी जो सोशल इशूज़ है और लड़कियों की जो पढ़ाई है उसे फिर से शुरू कर दिया तो मुझे नहीं लगता कि भारत को कोई प्रॉब्लम होगी तालिबान से रिश्ते नॉर्मल करने की, क्योंकि तालिबान ने जो वादा है वो पूरा किया है। तालिबान ने भारत पे कोई भी हमला नहीं किया, ना ही उन्होंने भारत के खिलाफ कोई भी अफगानिस्तान को इस्तेमाल होने दिया। तो ये भारत के लिए बहुत ही अच्छा है। और जहाँ तक जैसे मैंने कहा कि अगर तालिबान अपने जो सोशल प्रॉब्लम है लड़कियों की पढ़ाई उसे सही कर दे तो भारत को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तालिबान से रिश्ते नॉर्मल करने की। और GHAZWA E HIND पे तालिबान ने जो pakistan का जवाब दिया है वो बहुत ही अच्छा जवाब है। GHAZWA E HIND के नाम पे pakistan कहता था कि तालिबान कश्मीर को आज़ाद कराएंगे, तो तालिबान ने कह रहे कश्मीर से अफ़गान तालिबान को रिश्ता नहीं है, क्योंकि अफ़गान तालिबान सिर्फ अफ़गानिस्तान के हैं, वो अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के बाहर कहीं भी नहीं जाते। और केपीके के ऊपर भी जो हमला होता है वो इसीलिए होता है क्योंकि केपीके अफ़गान तालिबान के मुताबिक अफ़गानिस्तान का हिस्सा है जिस पे pakistan ने कब्जा करके रखा है। तो तालिबान अगर ऐसे ही चलता रहा तो भारत को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अफ़गानिस्तान से रिश्ते नॉर्मल करने की। और आपको पता है कि अफ़गान जो लोग हैं वो भी भारत को पसंद करते हैं, तो वो भी भारत के लिए फ़ायदेमंद होगा। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि pakistan ने जो तालिबान के साथ हरकतें की थी तो उसके बाद यही होना था। तालिबान को उन्होंने अमेरिका के हवाले किया था पैसों के लिए, ये तालिबान को आज तक याद है। इसीलिए वो TTP के ऊपर भी जानबूझ के कोई कार्रवाई नहीं करना चाहते, क्योंकि TTP pakistan जैसे ढो रही है वो भी तालिबान को पसंद है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.